राजणांत गाउं के ऩेकवा में कॉंग्रेस पाटी ने भरोषय का सम्मेलन आयोजित किया, जिसमें कॉंग्रेस के रास्टी अध्यक्ष मलीका अजुन खडगे और मुख्यमंतरी भुपेश बघहल ने शिर्कत की. इस औरान कॉंग्रेस के रास्टी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री बगहेल के हाथो करोड़ों रुपे के विकास कारियों का भूमी पुजन एवं लोकारपन किया गया सम्मेलन में कॉंग्रेस अध्यक्ष मलीका अजुन खड़के ने कहा कि मोधी सरकार सबको एडी का डर दिखाती है भरोसे का सम्मेलन कारिक्रम की अध्यक्षता मुख्यमंत्री भुपेश बगहेल ने की पुर्व विजेपी सरकार के खिलाफ जमकर निशाना साधा बुपेश बगेल ने कहा कि 15 साल तक रमन सरकार ने जनता को लूटने का काम किया मुखेमंद्री बगेल ने कहा कि देश के 110 पिछड़े जिले में राजनांद गाउं भी है किसान यहां पर आत्म हत्या करते हैं और चिटफंड कंपनी घोटाला करती है यही लूटने का काम केंद्री सरकार कर रही है इंद्रा साकारी बैंक इंद्रा केंद्री बैंक वहां का पैसल लूटेरी से और उहीं लूटे काम केंद्र सरकार भी करा थे पेट्रोल के डीजल के भावल बढ़ाये के वही मैलिका अजुन घडगे ने कहा कि 36 गड़ की कॉंग्रेस सरकार भरोसे की सरकार है यह गरीबो पिछडो आदिवासियों और केसानों की सरकार है यह मोदी का गुजरात मॉडल नहीं है कॉंग्रेस पार्टी और भुपेश बगेल सरकार का मॉडल है जब रायपूर में क का अधिवेशन हुआ उसे देन पार्टी के लोगों के यहाँ इडी का च्छापा डाला गया यह च्हापे कोवाध के लोगों को डराने के लिए मारा गया लेकिन 36 गडके लोग डरने वाले नहीं है अगर हम कॉंग्रेस के लोग ड़ते तो इंद्रा गांधि राजीव गां हमने बेजा और बाकी ठीजे भी हमने की और महिला भी गई लेकिन उन्हों क्योंने जा यह रहे और उनके महिला यह जा रहे यहाँ राजस्तान आते हैं उदर आते हैं उदर भी बेजो फिर तो यह commitment महिए जिन लोगों के पास commitment नहीं है का कर दो युनिवर्सिटी अन्लॉकिंग पोटेंशिल आप देख रहे हैं दखल नियूद